दोस्तों कैसे हैं आप सब? I know आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यूरोप जाना चाहते हैं और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो पोलैंड जाना चाहते होंगे। जी हाँ, पोलैंड भी बहुत ज्यादा पॉपुलर कंट्री है यूरोप की, जहां पर आप जो है अच्छी खासी सैलरी कमा सकते हैं दोस्तों। ज्यादा कॉस्ट ऑफ लिविंग वगैरह नहीं है, मतलब सैलरी जितनी कमाओगे उसमें अच्छे खासे पैसे बचा करके अपने घर भी भेज सकते हो। और तो और अच्छी बात यह है दोस्तों कि कम पढ़े लिखे लोग हैं जो, उनको भी नौकरी मिल सकती है दोस्तों, और जो ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं उनको भी नौकरी मिल सकती है। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप पोलैंड जाने की नहीं भी सोच रहे हैं तो एक बार पोलैंड को मतलब ध्यान में जरूर रखिएगा दोस्तों। पोलैंड में आपको बहुत सारी जॉब्स भी देखने के लिए मिल जाएंगी, जिन जॉब्स के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तरीका बहुत ही आसान होता है और उन्हीं तरीकों के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप जो है खुद के लिए जॉब सर्च कर सकते हैं, किस तरीके से आप जो है जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आपको जो है बस वीडियो के एंड तक बने रहना है। वीडियो को पसंद आए वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं public engine. सबसे पहले मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा कि हम दोस्तों एजेंसी नहीं है, हम जॉब और वीजा नहीं देते हैं, हम आपको जो है जानकारी देते हैं। और आज की इस वीडियो में भी बहुत अच्छी जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि अगर आपको पोलैंड में जॉब चाहिए तो आपको जो है अपने लिए एक यूरोपियन फॉर्मेट का सीवी और कवर लेटर बनाना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि वहां के एम्प्लॉयर जो उसी फॉर्मेट के सीवी और कवर लेटर को जज करते हैं। वो सीवी कवर लेटर है तो बहुत बहुत अच्छी बात है दोस्तों। सीवी कवर लेटर को जो है आपको वेबसाइट पर जाकर के अपलोड करना है ताकि वो सीवी कवर लेटर एम्प्लॉयर तक पहुंच सके और वो देख करके आपको जज किया जा सके दोस्तों, आपको हायर किया जा सके। सीवी कवर लेटर आप खुद से ही बना सकते हैं यूरोपा डॉट ई यू की वेबसाइट पे जाकर के। अदरवाइज आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे। जल्दी से हमें कॉन्टैक्ट कीजिए और अपना सीवी कवर लेटर बनवाइए दोस्तों आज ही, और अपने लिए जॉब अप्लाई करना चालू कीजिए। अभी ज्यादा आपका टाइम वेस्ट करूंगा नहीं, मुद्दे की बात पे आते हैं दोस्तों। आप अपने स्क्रीन पे जो है सारी की सारी जानकारी देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट पर लेकर आ चुका हूँ दोस्तों जहां पर आपको पोलैंड की बहुत सारी जॉब्स के बारे में पता चलेगा दोस्तों। यहाँ पर आपको जो है ऑलमोस्ट जितनी जॉब्स होती हैं वो सारी की सारी जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। Unskilled jobs, highly skilled jobs, हर टाइप की जॉब, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर जॉब पोर्टल की तरह इसका भी फॉर्मेट जो है सेम है दोस्तों। ऊपर सर्च बार वगैरह आपको देखने के लिए मिलेंगे, आप जॉब टाइटल डाल सकते हैं, जॉब लोकेशन डाल सकते हैं और सर्च कर सकते हैं, ठीक है। नीचे की तरफ आपको जॉब्स देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। मैनेजर की जॉब अवेलेबल है, मैनेजर ऑफ रोड वर्क्स जो रोड का काम वगैरह देखते हैं उनकी जॉब अवेलेबल है, फॉर्कलिफ्ट वर्कशॉप एम्प्लॉय की जॉब अवेलेबल है, उसके बाद कस्टमर सपोर्टर की जॉब अवेलेबल है, junior F P G A specialist, trade specialist, यहाँ पर प्रोडक्ट स्पेशलिस्ट की जॉब अवेलेबल है, उसके बाद सेल्स चैनल इंप्रूवमेंट स्पेशलिस्ट, उसके बाद technical supervisor of business client, sales manager, junior accountant, production worker, video content moderator, उसके बाद नीचे आप असिस्टेंट की जॉब देख सकते हैं, प्रोडक्शन वर्कर, कस्टमर एडवाइजर। मतलब कि यहाँ पर आपको जो है बहुत सारी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों। आप अलग अलग पेजेस पे भी जा सकते हैं। यहाँ पर सी ऑल जॉब ऑफर्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके जितनी भी जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों वो सारी की सारी देख सकते हैं, ठीक है। चाहे तो आप यहाँ पर ऊपर से जो है फिल्टर वगैरह भी कर सकते हैं दोस्तों। फिल्टर का भी एक ऑप्शन होता है, यहाँ फिल्टर में जाइए, यहाँ पर जो है अपने हिसाब से जो है आप प्रोफेशनल एरिया चुन सकते हैं कि ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन की जॉब चाहिए, आर्किटेक्चर की जॉब चाहिए, कंस्ट्रक्शन की जॉब चाहिए, किस टाइप की जॉब चाहिए। सपोज अगर कंस्ट्रक्शन की जॉब चाहिए तो इस पर कंस्ट्रक्शन वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद जो है नीचे आकर के फिल्टर ऑफर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। अब हमारे सामने जो है सिर्फ और सिर्फ कंस्ट्रक्शन की जॉब्स आएंगी दोस्तों, ठीक है। रोड वर्कर्स मैनेजर, उसके बाद deputy head of the operation section for the railway road, electricians assistant की जॉब अवेलेबल है, उसके बाद वर्क्स मैनेजर, इलेक्ट्रीशियन फिटर की जॉब अवेलेबल है, जनरल कंस्ट्रक्शन मैन वर्कर की जॉब अवेलेबल है, फोरमैन की जॉब अवेलेबल है दोस्तों, ठीक है, कंस्ट्रक्शन मैनेजर की जॉब अवेलेबल है, वेल्डर फिटर की जॉब अवेलेबल है, व्हील एक्सकेवेटर की जॉब अवेलेबल है, इलेक्ट्रीशियन की जॉब अवेलेबल है, construction manager, road works manager, fitter. तो इस तरीके से आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी सारी जॉब्स आ गई हैं यहाँ पर, ठीक है। याद रखिएगा लोकेशन जरूर देखिएगा दोस्तों, कुछ जॉब्स जो है यहाँ पर जो है इधर उधर की भी आ जाती हैं, क्योंकि वो होता है ना कि एक एक सर्च किया तो मतलब भीड़ भेड़ के झुंड में एक कुत्ता भी घुस जाता है, तो वैसा भी होता है यहाँ पर। तो उस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। बस यहाँ पर अगर आप जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे जनरल कंस्ट्रक्शन मैनेजर की जॉब अवेलेबल है दोस्तों, इस पर क्लिक करेंगे तो ये जॉब जो है स्वीडन की जॉब है, ठीक है। तो इस स्वीडन की जॉब पे हमें अप्लाई नहीं करना है, तो इसे यहाँ से हटा देंगे। यहाँ पर जो है हम लोकेशन भी डाल देते हैं दोस्तों, लोकेशन में जाकर के हम पोलैंड डाल देते हैं ताकि हमारे सामने जो है सिर्फ पोलैंड की जॉब्स आए, ठीक है। अब सर्च कर लेंगे हम लोग, सर्च करने के बाद देख लेते हैं कौन कौन सी जॉब्स आ रही है। कंस्ट्रक्शन इंजीनियर, उसके बाद वर्क्स मैनेजर, उसके बाद इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट, ठीक है। तो इसमें जो भी Poland वाली जॉब थी दोस्तों वो हमारे सामने आ गई है छट करके। तो इलेक्ट्रीशियन फिटर वाली जॉब पे लेके जाऊंगा आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जॉब जो है दी गई है यहाँ पर, इसमें जो है जॉब डिस्क्रिप्शन वगैरह दिया गया है दोस्तों। सारे जॉब डिस्क्रिप्शन आपको पढ़ लेने हैं कि क्या क्या चीज़ों की आपसे डिमांड की जा रही है, क्या क्या चीज़ें आपसे मांगी जा रही है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर बोला रहा जा रहा है कि कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए तभी अप्लाई कीजिएगा। इंग्लिश नॉलेज की जो है आपको बी वन लेवल तक की नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आप जो यहाँ से हैं दोस्तों सीवी का लेटर सेंड कर सकते हैं। सीवी का लेटर सेंड करने के लिए जो है यहाँ पर नीचे एक ईमेल आईडी दी गई है तो आप देख सकते हैं ये ब्लैक कलर में, ठीक है। इस ईमेल आईडी पे अपना सीवी का लेटर सेंड कर सकते हैं, या फिर अप्लाई क्विकली वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर जो है आपको नाम, लास्ट नेम, ईमेल वगैरह भरने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आप अपने सीवी के साथ अप्लाई कर रहे हैं, अगर हाँ तो I am applying with CV वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, सीवी अपलोड कर देंगे, मैसेज टू एम्प्लॉयर में अपना कवर लेटर डाल देंगे दोस्तों। यहाँ पर ये तीनों ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें आप तीनों ऑप्शंस पढ़ के टिक कर सकते हैं। पहला ऑप्शन आपको टिक करना ही करना है, उसके बाद आप सेंड पे क्लिक कर सकते हैं दोस्तों। बहुत आसानी से आपका सीवी जो है कंपनी में पहुंच जाएगा दोस्तों, जिसके पास आप भेजना चाहते हैं एम्प्लॉयर के पास पहुंच जाएगा, ताकि आपके सीवी को देख करके वो आपको जज कर सके, आपको हायर कर सके दोस्तों। सीवी का लेटर फिर से याद दिला दूं, आपका जो यूरोपियन फॉर्मेट का होना चाहिए दोस्तों, यूरोपियन फॉर्मेट का नहीं होगा तो आ, मतलब सिलेक्शन में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। अगर आप यूरोपियन फॉर्मेट का सीवी का लेटर बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे और हमसे बनवा सकते हैं दोस्तों। हमारे जो है ऑफर वगैरह भी चलते रहते हैं, आप हमें कॉन्टैक्ट करेंगे तो वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी एक दूसरी जॉब है दोस्तों। इस जॉब के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या करना है, नीचे जो आपको अप्लाई क्विकली का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, शायद आपको ना दिख रहा हो लेकिन अगर आप पेज खोलेंगे तो वहाँ दिखेगा आपको। यहाँ पर भी सेम ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। सेम प्रोसेस है, first name, last name, email address डालना है, I am applying with a CV, उसके बाद यहाँ पर सीवी अपलोड करना है, कवर लेटर अपलोड करना है, बाकी सारी चीजें अपलोड करने के बाद सेंड कर देना है। तो ये इतना इजी सा प्रोसेस होने वाला है दोस्तों, अगर आप भी Poland की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो, ठीक है। ये नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, लिंक्डइन और इसके प्राकुज करके एक वेबसाइट है दोस्तों, इंडीड, इन सभी वेबसाइट्स पे भी आप Poland की जॉब ढूंढ सकते हैं दोस्तों और जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तरीका सिंपल सा है, मैंने आपको बता दिया है। आपको जाना है इन वेबसाइट्स पे, सीवी का लेटर अपलोड करना चालू कर देना दोस्तों, ताकि आपको भी जॉब मिले। और हाँ, कंसिस्टेंसी बना के रखिएगा, ऐसा मत करिएगा कि आज एक जॉब के लिए अप्लाई किया और फिर दस दिन बाद एक जॉब के लिए अप्लाई कर रहा हो। नहीं, हर दिन कम से कम पांच से दस पंद्रह जॉब अप्लाई करो, तब कहीं ना कहीं से रिस्पॉन्स आएगा दोस्तों।
तो आई होप आपको समझ में आ चुका है। समझ में आ चुका है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे थे public engine. मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।